हेलो फ्रेंड्स, मैं सुनीता सिंह आज आपको लेके चलती हूँ छत पर और वहाँ दिखाती हूँ क्या क्या सब्जियाँ लगी हुई हैं। तो सबसे पहले शिमला मिर्च देखिए कितनी सुंदर, कितनी बड़ी आई हैं। ऑर्गेनिक इसमें कंपोस्ट डाला जाता है, wormy compost और या cow dung compost हम ये डालते हैं इसमें। तो देखिए कितनी हेल्दी है, पेड़ आपको दिख रहा होगा, कोई कीड़ा नहीं लगा है, छोटे छोटे अभी इसमें फ्रूटिंग होनी बाकी है। ये शिमला मिर्च ही है। ये देखिए ये भी शिमला मिर्च है। शिमला मिर्च की बहुत भरमार आई हुई है। और ये जो छोटी मिर्ची होती है सब्जी में खाने वाली, तीखी मिर्ची जो पतली वाली होती है, वो इसका पेड़ है। छोटे छोटे फूल आते हैं इसमें और आ रहे हैं इसमें बर्ड्स आनी छोटी छोटी। और ये ऑर्नामेंटल जैसे होते हैं वो है, लेकिन ये भी खाई जाती हैं, ब्लैक कलर की हैं। इसके ये देखिए मैच्योर हो गया है, रेड हो गया, अब ये सूख गया तो यही इसका बीज बन गया। इसको यहाँ डालेंगे अगर हम तो ये बनेगा। तो इस तरह से इसकी फ्रूटिंग होगी, इस तरह की इसमें मिर्ची आएगी। ये है हमारे टमाटर और बैंगन था, अजीब सी शेप लिया आया ये तो, चलिए खैर नेचर। और ये है टमाटर, थोड़ी सी कर लेते हैं इसकी हार्वेस्टिंग। पक गए हैं बहुत ज़्यादा तो बेहतर है कि इसको तोड़ लिया जाए। कितने हेल्दी हैं देखिए आप, और भर भर के टमाटर आए हैं, बहुत बड़े हैं और बहुत ज़्यादा हैं, एकदम एक दो तीन चार पाँच छः, पीछे एक छः का गुच्छा है, दो ऊपर लगे हैं और बहुत ही कमाल के दिख रहे हैं। बहुत अपने घर का जो होता है खेती, अपने अपनी उगाई हुई खेती, फिर उसका तो आनंद ही कुछ और है। देख देखिए कितने सारे हैं, तीन इसमें हैं और चार इसमें से हार्वेस्ट कर लिए हैं पहले ही। ये फिर टमाटर, टमाटर का तो लगता है सप्लाई करनी पड़ेगी मुझे सब्जी <laughs> मंडी में ट्रक से। <laughs> कितना अच्छा लगता है ये देखना, बस मानो बस ये लगता है कि लगे रहे बस खाएं ना इनको। तो आप भी ये सब कर सकते हैं। ये है लेडी फिंगर, छोटा सा पेड़ है, छः इंच सात इंच का मुश्किल से, उसी में कितनी सारी इसमें देखिए आप छोटी सी बर्ड्स भी आई हैं उधर, दो बड़ी हो गई हैं, दो उधर छोटी हैं। और इस तरह से इसकी जो है हमने घर पे ही आप लगा सकते हैं, बीज ला के लगा दीजिए एक जगह, इसको फिर जो है ट्रांसप्लांट कर दीजिए। और wormy compost वगैरह में ये होता है कि उसमें कीड़े नहीं लगते हैं, तो आपको पेस्टिसाइड्स भी छिड़कने की ज़रूरत नहीं होती है। ये बैंगन हमारे, ये है अनार का पेड़, ये भी कंटेनर में ही लगाया है छत के ऊपर। तो ये roof gardening है। अनार आएंगे अब, इसमें नींबू बहुत आते हैं, ये देखिए।
अनार की फ्लावरिंग और इसके बाद ये है लेमन नींबू, इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। देखिए छोटे छोटे अगर आप देखेंगे तो अभी फूल झड़ गए ना, तो अब ये नींबू आ गए हैं छोटे छोटे। तो ये जब बड़े होंगे तो अगर मुझे लगेगा मैं दिखाऊंगी, अगर आप चाहेंगे तो। और बहुत अच्छा लगता है जब ये पूरा भर जाता है बड़े बड़े नींबू से। देखिए ये भी आ रहा है, तो बहुत अच्छा लगता है। आप सुबह टहलिए छत में, देखिए कि हाँ हमारे घर की क्या सब्जियां हैं, और इमरजेंसी है तो तोड़ भी लीजिए। ये प्याज हैं, इनको अलग अलग करना था लेकिन भूल गए, तो ये एक जगह ही हो गए हैं। कोई बात नहीं, हम ऊपर का दाल में छौंक लेते हैं उसी से। ये है प्याज के बीज। प्याज के बीज को ही कलौंजी कहा जाता है। ये छौंकने के काम भी आती है कलौंजी। ये देखिए यही इसके सीड्स हैं, इसको डाल दीजिए तो प्याज हो जाएगा। तो प्याज देखिए रूट, इसकी जो रूट बॉल होता है वो प्याज होता है, जो हरा होता है वो अलग से खाया जाता है, सब्जी बनती है हरी की। आप इस पर सब दालें भी छौंक सकते हैं, सब्जी छौंक सकते हैं। और जब इसका बीज हो जाता है तब वो कलौंजी हो जाती है। चलिए इसकी हार्वेस्टिंग कर ली जाए। प्याज है देखिए अच्छा खासा हुआ है, और एक ही पॉट में कई सारी चीज़ें हैं लगी हुई। देखिए आप देख सकते हैं एलोवेरा भी लगा हुआ है। अभी आप आगे देखेंगे तो उस वहाँ पर कई चीज़ें एक साथ लगी हैं, बैंगन भी लगा है, टमाटर भी लगा है। तो देखिए प्याज अच्छा हो रहा है। तो wormy compost आप प्रेफर करना अगर आ, कर सकें, अदरवाइज़ काव डंग तो है ही। ये देखिए प्याज भी लगा हुआ है, यहाँ पर बैंगन भी लगा, बैंगन आएगा, प्याज निकल जाएंगे तो बैंगन बड़ा हो जाएगा। तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं जगह का। ये फिर है शिमला मिर्च, ये थोड़ी सी लाल हो गई, अब इसको तोड़ा जाएगा, मैच्योर हो गई है। तो फ्रेंड कैसा लगा हमारा इस छत की गार्डनिंग, roof gardening कैसी लगी बताइएगा। अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट्स तो आपको करने ही हैं। Thank you so much, thank you.